Good morning everyone. Welcome to Economic Times Daily Analysis and Explanation Series. Today is 8th of November and day is Monday. तो मेरी वॉइस आपको हो सकता है कि ऊपर नीचे थोड़ी लग रही हो, क्योंकि मैं लिटरली मतलब विक्स की जो टॉफ़ी होती है वो खाते खाते वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि थोड़ी सी मेरे को खांसी जुकाम थोड़ा ज़्यादा हो रहा है एंड दो दिन से वीडियो भी नहीं बनाई थी और मंडे का भी आज दिन है और काफ़ी मेजर न्यूज़ आज है तो मैं वीडियो बना रहा हूँ। सो सॉरी फॉर that, पहले मैं बोल देता हूँ। एंड हम स्टार्ट करते हैं बाकी फर्स्ट न्यूज़ से। India unlikely to take a tough stance on crypto currencies. Sorry, इसके अंदर हुआ क्या बेसिकली कि इंडिया मतलब स्टांस का मीनिंग होता है ओपिनियन, तो ओपिनियन इंडिया का मतलब इंडिया गवर्नमेंट का, इंडिया गवर्नमेंट का ओपिनियन ऑन क्रिप्टो करेंसीज, यानी कि क्रिप्टो करेंसीज अभी लीगल तो हुई नहीं है इंडिया के अंदर पूरी तरीके से। पहले कुछ टाइम पहले जब वजीर के ऊपर केस हो गया था तब तो मतलब बैन होने की बात चल रही थी। सो ये सब जो चीज़ें चल रही थी इसके अमिड क्या हुआ है कि India unlikely to take a tough stance, कि एक टफ ओपिनियन, एक एक्सट्रीमिस्ट ओपिनियन इंडिया नहीं लेगा क्रिप्टो करेंसीज के ऊपर, मिडल ग्राउंड्स पे चीज़ों को सेट करने की कोशिश करेगा। अब हुआ क्या इसके बैकग्राउंड में एक तरह से एकदम से क्यों न्यूज़ आई है ये, क्रिप्टो बिल अभी प्रेजेंट होने वाला है विंटर सेशन के अंदर और पार्लियामेंट, मतलब पार्लियामेंट के कई सेशन होते हैं, उसके अंदर से एक सेशन है आपका विंटर सेशन, जिसके अंदर बहुत सारे बिल्स प्रेजेंट किए जाते हैं और वो पहले लोकसभा में जाएंगे, अगर लोकसभा में पास हो गए तो राज्यसभा में, then उसके बाद प्रेसिडेंट के ऑफिस में। अगर तीनों लेवल्स पे पास हो जाते हैं बिल्स तो वो एक्ट बन जाता है जो एनफोर्स कर दिया जाता है। अब हुआ क्या है कि यहाँ पर जो एक्सट्रीमिस्ट ओपिनियन है, जो एक्सट्रीमिस्ट कंडीशन में चीज़ें हो सकती हैं वो क्या है, पहली लीगल टेंडर, जो आपका मतलब क्रिप्टो करेंसीज है उनको लीगल टेंडर घोषित कर दिया जाए, ये एक एक्सट्रीमिस्ट ओपिनियन होगा। जैसे आपने देखा होगा एल सल्वाडोर करके कंपनी कंट्री है, मैं कंट्री को एक बार कंपनी बोल देता हूँ। सो कंट्री है जिसने जो है बिटकॉइन को आ, मतलब लीगल टेंडर घोषित कर दिया है अलॉन्ग विद डॉलर्स। वहाँ पे डॉलर्स पहले चलते थे, यूएस डॉलर्स, उसके बाद अब वो आ, मतलब उन्होंने बिटकॉइन को भी एज अ लीगल टेंडर घोषित कर दिया है। सेकेंड केस में जो है जो एक्सट्रीमिस्ट ओपिनियन है वो ये है बैन कर दे, पूरी तरीके से बैन कर दे क्रिप्टो करेंसीज को इंडिया के अंदर, पर ये भी आपको पता ही नहीं हो सकता इतना ज़्यादा। अच्छा, दोनों चीज़ें क्यों नहीं हो सकती एक्सट्रीम, वो भी अभी हम देखेंगे और क्या होने वाला है ये भी देखेंगे। तो क्या होने वाला है उसका रीज़न तो सिंपल सा है, वो भी किसी को पता नहीं है। मिडल ग्राउंड्स पे सेटल करने की कोशिश कर रहे हैं, किसी किसी सेगमेंट के अंदर बैन कर देंगे। मुझे इतना पर्सनली लगता है, मुझे ऐसे मतलब इनको ऐसा करना चाहिए शायद ऐसा कि आ, कुछ एक स्पेसिफिक नंबर ऑफ कॉइन्स या स्पेसिफिक उनको स्पेसिफाई कर देना चाहिए कि भाई हम ये पाँच दस कॉइन, पंद्रह कॉइन, बीस कॉइन, ये सारे जो कॉइन्स है यही हम अलाउ करेंगे और बाकी हम नहीं करेंगे अलाउ। खैर वो तो जो गवर्नमेंट करती है वो आपके सामने आ ही जाएगा थोड़े दिनों के अंदर।
तो final decision on key on key issues shortly कि क्या लीगल है क्या नहीं है, उसके ऊपर जो डिसीजन है वो शॉर्टली आ जाएगा। And presentation soon on taxation issues. अच्छा, जो मैं आपको बता रहा था मिडिल ग्राउंड लेने में, जो मैंने आपको बताया कि मेरे ओपिनियन में हो सकता है कि कुछ सिलेक्ट कॉइन्स को जो है गवर्नमेंट इस्टेब्लिश करे, तो ये सब uh, लेने में जो मेजर एक प्रॉब्लम बच जाती है सब कुछ करने के बाद वो ये होती है, अगर हम उसको लीगल टेंडर भी बना लेते हैं तो भी एक जो प्रॉब्लम बच जाती है वो ये है कि हम उसे टैक्सेशन कैसे करेंगे, उसके ऊपर टैक्स कैसे लगाएंगे। तो अभी के टाइम पे क्या चल रहा है, अभी के टाइम पे अगर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है, अच्छा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन वैसे ट्वेल्व मंथ्स का होता है, बट इसके अंदर पता नहीं किसने एटीन मंथ्स के आसपास बताया हुआ है। तो एटीन मंथ्स के ऊपर जो आपको अगर आप सेल करते हैं और लॉन्ग टर्म गेन होता है आपको, तो ट्वेंटी परसेंट का फ्लैट रेट लगेगा इसके ऊपर। और अगर आपको शॉर्ट टर्म गेन होता है तो वो आपको इनकम में ही प्लस करना है, अपनी इनकम में, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में या फिर पीजीबीपी में अगर आप एक business है तो आपको जो प्लस करना है। अच्छा, ये सब क्या होता है ये हम डिटेल में अभी बाद में डिस्कस कर लेंगे कभी। अगर कोई ca स्टूडेंट वगैरह है इंटरमीडिएट लेवल पे तो उनको ज़्यादा पता होगा शायद। सो खैर, crypto bill likely in winter session of parliament किया हमने, मैंने आपको बता दिया। Government eyeing middle path on virtual currencies, middle path लेने की कोशिश करें। अच्छा, मैं बता रहा था कि ये दोनों चीज़ें क्यों नहीं हो सकती। अच्छा, लीगल टेंडर इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि मतलब अनरेगुलेटेड currency है, आपकी डिसेंट्रलाइज currency है, तो कैसे उसको कंट्रोल करेंगे, कौन उसको पब्लिश करेगा न्यू currency को, वो किस तरीके से होगा, वो सब या तो गवर्नमेंट को अपना एक नया कॉइन बनाना पड़ेगा खुद से इंडिया का, तो वो भी हो सकता है। तो इस वजह से हम लीगल टेंडर घोषित नहीं कर सकते। और दूसरी बात, बैन कर देंगे तो बैन नहीं कर सकते। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, outright ban may not be feasible in view of large investments by Indians, यानी कि इंडियंस ने काफ़ी ज़्यादा investment ऑलरेडी कर रखी है, तो उसका कैसे करेंगे, कैसे पैसे दिलवाएंगे। मान लो अगर इंडियंस आपको ये बोलना, मतलब आपके माइंड में आ रहा होगा कि हम उसको सेल करवा देंगे, बट मान लेते हैं इंडियंस को लॉस हो रहा होगा तो वो क्यों सेल करेंगे, इस वजह से। Now virtual currency is unlikely to be legal tender but outright ban not on cards. ये दोनों ही बातें जो है कार्ड्स में नहीं है, कार्ड्स में मतलब इन दोनों बातों की प्रोबेबिलिटी अभी नहीं चल रही है, तो मिडिल पाथ लेने की कोशिश करेंगे ये लोग। और द टैक्सेशन आस्पेक्ट पे अभी शॉर्टली कुछ फाइनलाइज डिसीजन आ जाएगा आपका। अच्छा, इससे पहले कि हम नेक्स्ट न्यूज़ पे चलें, छोटी सी न्यूज़ है, Kamal Haasan to enter metaverse. आपने मेटावर्स का नाम ना सुना ऐसा हो नहीं सकता। मेटावर्स फेसबुक ने अपना नाम ऑफिशियली चेंज कर लिया, मेटा कर लिया। एंड मेटावर्स वो एक वी आर एनेबल्ड एक सिमुलेशन वाला वर्ल्ड बनाने की कोशिश कर रहे हैं। उसके अंदर उसके अंदर कुछ एवटार्स रहेंगे। एवटार्स मतलब आपने वैसे सुना ही होगा कि जो मतलब आप एसेंशियली जो फोटो उन्होंने दिखाई थी उसमें एक टेबल के ऊपर बहुत सारे लोग बैठे हुए थे। सो वहाँ पर बहुत सारे एवटार्स थे काफ़ी सारे लोगों के। तो उसके अंदर एक अवतार बनेगा कमल हसन, जो मतलब इंडिया के काफ़ी रिनाउंड प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, एक्टर और अब तो पॉलिटिशियन भी हैं। तो उनका एक वो फ़र्स्ट इंडियन सेलिब्रिटी हैं बेसिकली जिनका ऐसा कोई मेटावर्स के अंदर अवतार बनेगा। तो हमने जो है डिस्कस कर लिया। अच्छा मैं आज आपको टाइम स्टैम्प नहीं दे पाऊँगा क्योंकि मैं अभी, मैं ऐसी उसमें नहीं हूँ कि मैं टाइम स्टैम्प नोट कर सकूँ। अगर हुआ तो आप को, कोई प्रोवाइड कर देना, जैसे अभी फर्स्ट न्यूज़ हुई है तो यहाँ पे सिक्स फिफ्टीन का प्रोवाइड कर देना। So I am very thank I will be very thankful to you. F R L individual, अच्छा एफ आर एल का मीनिंग है यहाँ पर फ्यूचर रिटेल लिमिटेड। मैं आपको एक एक पॉइंट क्लियर करते चलता हूँ क्योंकि थोड़ी लॉ वाली न्यूज़ है ये वाली। फ्यूचर रिटेल लिमिटेड अगर आपको नहीं पता तो एक रिटेल के अंदर काम करती है कंपनी, नाम से पता चलता है। ब्रांड्स इनके क्या क्या है, इनके ब्रांड्स है बेसिकली बिग बाज़ार। बिग बाज़ार तो आपने सुना ही होगा, बिग बाज़ार, F B B fashion big बाज़ार जो है, और सेंट्रल भी इन्हीं का ब्रांड है। तो ये कुछ पॉपुलर ब्रांड्स हैं इनके। अब जो इसके इंडिविजुअल डायरेक्टर्स हैं उन्होंने अमेजोन को अक्यूज़ किया है, इंडिविजुअल I N D मतलब इंडिविजुअल जो डायरेक्टर्स हैं उन्होंने अक्यूज़ किया है अमेजोन को फीमा और एफ डी आई बीच का। अच्छा, हम पहले एक बार थोड़ा बैकग्राउंड समझते हैं। बैकग्राउंड में क्या हुआ था, एक थोड़े टाइम पहले फ्यूचर रिटेल लिमिटेड की जो पेरेंट कंपनी है उसने अमेजोन के साथ क्या किया, एक डील किया, एक उनसे investment करवाया अपने अंदर, मतलब investment लिया बोरो करी मनी एक तरीके से कि आप जो है हम मतलब investment कर दो, बट बदले में अमेजोन ने कॉन्ट्रैक्ट रख दिया कि आप फ्यूचर के अंदर कभी भी इंडिया के रिलायंस ग्रुप की किसी भी कंपनी को सेल नहीं होगे, यानी कि अपनी जो प्रॉपर्टी मतलब जो रिटेल वाला पूरा सेगमेंट है उसको सेल नहीं करोगे रिलायंस को। अब यहाँ पे हुआ क्या कि कुछ टाइम पहले एफ आर एल वाले बोलने लग गए थे कि आपने तो हमारे ट्रेड राइट्स को छीन लिया, ये कर दिया वो कर दिया। हालाँकि पहले पैसे सॉरी हालाँकि पहले पैसे ले लिए थे इसी ग्राउंड्स पर, बट अभी बोल रहे हैं कि आपने ये कर लिया वो कर लिया। तो अब ये केस पूरा चला, पहले बॉम्बे हाई कोर्ट में था, फिर सुप्रीम कोर्ट में गया, उसके बाद सिंगापुर के आर्बिट्रेशन कोर्ट में गया। हमने ये पूरा तीनों स्टेजेस देखे थे जब चल रहे थे न्यूज़ के अंदर। और उसके बाद क्या हुआ कि बेसिकली अमेजोन जीत गया इन कंक्लूजन, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ था कि नहीं सेल कर सकते तो कैसे सेल करेंगे। अब यहाँ पे हुआ क्या कि अभी जो है एफ आर एल और रास्ते निकाल रहे किसी तरीके से कि अमेजोन को सेल हो सके किसी तरीके से। आ, तो यहाँ पे क्या हुआ, उन्होंने एक रास्ता निकाला। हुआ क्या, अब इसके बैकग्राउंड में समझते हैं। अमेजोन ने अब क्या किया, अमेजोन ने खुद investment करने की कोशिश की एफ आर एल की जो पेरेंट कंपनी है उसके अंदर। तो यहाँ पर क्या हुआ, उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ये भी लिखा था कि अमेजोन भी और investment नहीं कर सकता। ये अभी पता चल रहा है, ये तब नहीं पता चला था, ये अभी पता चल रहा है। सो यहाँ पर 2019 के अंदर उन्होंने at the end of 2019 दिसंबर दिसंबर के आसपास उन्होंने investment करने की कोशिश की थी एफ आर एल की पेरेंट कंपनी के अंदर। तो यहाँ पर अब क्या हो रहा है, अब जाके इंडिविजुअल जो डायरेक्टर्स हैं उन्होंने वो क्लॉज याद किया अपने कॉन्ट्रैक्ट का, और अब उन्होंने बोला है कि वो अमेजोन को फीमा और एफ डी आई के बीच में रखेंगे। फीमा मतलब होता है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, ये 1999 का एक्ट है, और एफ डी आई मतलब आपको पता ही होगा फॉरेन डायरेक्ट investment. तो ये जो भी एक्ट्स हैं इसके तहत इन्होंने जो वो क्लॉज था उसको मतलब चैलेंज किया है कि आप कैसे हमारे अंदर मतलब जो हमारी पेरेंट कंपनी है उसके अंदर investment कर सकते हैं।
तो यहाँ पे यही बोला है। अब उन्होंने जो अपना जो चैलेंज दिया है वो कैसे दिया है, उन्होंने सी सी आई सी सी आई मतलब कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया को एक मतलब लेटर लिखा है, एक कंप्लेंट फाइल की है एसेंशियली, जिसके अंदर इन्होंने कंसील्ड वर्ड का यूज़ किया है कि उन्होंने कुछ फैक्ट्स को कंसील किया, छुपाया, मेड मिसरिप्रेजेंटेशन उन्होंने दी एक तरीके से, और फॉल्स रिप्रेजेंट किया कुछ फैक्ट्स को वाइल सी सी आई अपॉइंटमेंट उन्होंने मतलब अब investment करने के लिए भी सी सी आई की जो अप्रूवल की रिक्वायरमेंट थी, तो यहाँ पर उन्होंने सी सी आई को लेटर लिखते हुए यही बोला है कि मतलब इन्होंने जब आपसे अप्रूवल लिया था ना तब इन्होंने ये ये चीज़ें झूठ बोली थी। तो ये इस तरीके से तो हमने पूरा देख लिया यहाँ पर। न्यू ईयर न्यू पिंच, अच्छा वो टाइम से आप नोट कर लेना अगर कोई प्रोवाइड कर रहा है तो। New year new pinch daily essentials में गो अप। अच्छा पिंच का मीनिंग पहले आप समझेंगे, पिंच का मीनिंग होता है अ पिंच ऑफ सॉल्ट, आपने सुना होगा, यानी कि एक चुटकी नमक जो होता है, मतलब <laughs> डायलॉग नहीं मारा था मैं, बट यहाँ पे चुटकी हो गया। तो यहाँ पर हुआ क्या है कि यहाँ पर new year of new pinch मतलब जो अभी न्यू ईयर आने वाला है एक तरीके से, तो नए साल के अंदर जो है मतलब पिंच यानी सॉल्ट यानी फूड के प्राइसेस में, अच्छा सॉल्ट को एक मतलब बहुत ही बेसिक फूड कमोडिटी माना जाता है, तो यहाँ पे अगर सॉल्ट की बात की गई हो वहाँ पे मेटाफोरिकली फूड उसका मीनिंग हो सकता है। तो यहाँ पे वैसा ही है, फूड के आइटम्स के प्राइसेस और फ्रेट रेट्स, फूड को इधर से उधर ले जाने के रेट्स, ये दो चीज़ें जो है बढ़ रही हैं। इसके वजह से डेली एसेंशियल्स, अच्छा डेली एसेंशियल्स के अंदर फूड ना आए ऐसा नहीं हो सकता, सीधी सी बात है। तो डेली एसेंशियल्स के अंदर जो है उनका बिल में गो अप, यानी कि उसका प्राइसेस जो है ओवरऑल वो बढ़ जाएगा और मतलब जो चार्जेस है उसके वो भी बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पे हुआ क्या है आपको नीचे दिखेगा, inflation hit F M C G companies restaurants set to pass on higher cost to consumer in 2022। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एफ एम सी जी वाली कंपनीज एसेंशियली जो फूड की सर्विसेज के अंदर डील करती है। अच्छा एफ एम सी जी का मतलब होता है फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, और those who don't know, and restaurants का मतलब फूड से रिलेटेड रहेगा ही। अ, तो यहाँ पर हुआ क्या है कि ये दोनों चीज़ें जो है चल मतलब हाई रेट्स के चलते हुए, इन्फ्लेशन के चलते हुए अपनी जो मतलब जो कॉस्ट ज़्यादा आ रही है इनकी, इनको वो आगे पास कर पाएंगे, यानी कि अपने रेट्स को बढ़ा देंगे, अपना जो सेलिंग प्राइस है उसको बढ़ा देंगे इन 2022 न्यू ईयर की जो मैंने आपको पहले बात की थी। अब हो सकता है कि यहाँ पे आपको कुछ ऐसा लग रहा हो कि यार ये अपनी कॉस्ट को आगे कंज्यूमर पे जो है सेट कर रहे हैं, तो ये तो गल-, गलत बात होगी, अच्छी कंपनी नहीं है, बट ऐसा नहीं होता है। जैसे मार्केटिंग क्या होती है, मार्केटिंग जनरली दो तीन ग्राउंड्स पर होती है। पहला ग्राउंड होता है आपका क्वालिटी के बेसिस पे, यानी फॉर एग्जांपल आपने फ्री सैम्पल्स किसी को प्रोवाइड किए, बट आपके कंटेंट में, आपकी क्वालिटी में, आपका जो प्रोडक्ट है एसेंशियली उसके अंदर इतना दम है सॉरी कि वो आपके कंज्यूमर को अट्रैक्ट कर सकता है। तो यहाँ पे आप क्वालिटी बेसिस पे अपनी मार्केटिंग करते हैं। एम फॉर मार्केटिंग मैंने यहाँ पे जो लिखा हुआ है। तो सॉरी, तो जो दूसरा होता है वो होता है प्राइस के बेसिस पे। प्राइस मतलब होता है कि आपने इतना सस्ता अपने प्रोडक्ट को बनाया है और वो किसी ऐसे महँगे प्रोडक्ट का सब्सटीट्यूट है कि लोग आपके पास आ रहे हैं सिर्फ और सिर्फ आपके प्राइस की वजह से। बट अब क्या होता है कि जो क्वालिटी वाला बंदा है वो कॉस्ट को आगे कंज्यूमर पास ऑन कर सकता है अगर उसकी कॉस्ट बढ़ती है तो। ठीक है जी, वो अपना सेलिंग प्राइस बढ़ा सकता है क्योंकि वो क्वालिटी के बेसिस पे अपना काम चला रहा है। तो यहाँ पर जो प्राइस वाला बंदा होता है वो फंस जाएगा। वो क्या करेगा, अगर उसको प्राइस बढ़ गए तो वो अपने अगर प्राइस को आगे सेट ऑफ करने की कोशिश करेगा तो एक मतलब नंबर ऑफ केसेस में हो सकता है कि मतलब चल जाए, काम चल जाए, क्योंकि जो क्वालिटी वाला प्रोडक्ट है उसके भी प्राइसेस बढ़ जाएँगे। But most of the cases में ऐसा नहीं चलता है क्योंकि लोग जो है थोड़े से प्राइस के लिए क्वालिटी वाले गुड पे ही शिफ्ट करना प्रेफर करते हैं। तो यहाँ पर प्राइसेस वाले सिस्टम जो business मार्केटिंग है वो यहाँ पर फेल कर जाती है। इसलिए माना यह जाता है कि अगर कोई कंपनी एसेंशियली अपनी जो हायर कॉस्ट है उनको आगे पास ऑन कर पाती है तो वो एक अच्छी बात होती है। और अगर अपना कंज्यूमर बेस मेंटेन कर पाए उतना ही या फिर थोड़ा बहुत डिक्रीज भी हो जाए तो भी एक अच्छी बात होती है। सो, अगर एफ एम सी जी कंपनीज में अगर कोई बड़ा लॉसेस हमें फ्यूचर के अंदर नहीं दिखते, जैसे आपका एच यू एल है, ये है, वो है, तो बहुत सारी कंपनी है मतलब एफ एम सी जी के अंदर, तो मतलब पतंजलि भी एक तरीके से एफ एम सी जी के अंदर ही है। सो, यहाँ पर ये जो भी है मतलब अगर हमें कोई ज़्यादा लॉसेस नहीं दिखते तो एक अच्छा स्टेप ये हो सकता है। अच्छा, यहाँ पर नेक्स्ट न्यूज़ क्या है, fuel price cut to help R B I restrain inflation. ये थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स न्यूज़ है, मैं सब में बोलता हूँ थोड़ी ईजी न्यूज़ है, बेसिक न्यूज़ है, बट ये थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है। यहाँ पे हुआ क्या है, फ्यूल प्राइसेस थोड़े से कम हो गए हैं। अच्छा, कम मतलब ये नहीं कि बहुत कम हो गए, थोड़े वन हंड्रेड फोर्टीन फिफ्टीन के आसपास चल रहा था, मेरे ख्याल से वन हंड्रेड टेन के आसपास आ गया है। सो यहाँ पर यहाँ पर को दिख रहा होगा कि फ्यूल प्राइस में कट में trim inflation by fifteen to twenty B P S. तो यहाँ पर फ्यूल प्राइस की कट होने की वजह से इन्फ्लेशन कट हो जाएगा, ऐसा कोटक बैंक कह रहा है, मतलब फिफ्टीन टू ट्वेंटी बी पी एस। तो पहले तो मैं आपको ये बता दूँ बी पी एस क्या होता है, जो बॉन्ड्स लिखा है नीचे वो बाद में समझेंगे। एक बी पी एस का मीनिंग होता है, मैंने आपको शायद पहले भी काफ़ी बार बताया हुआ है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट। तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी बी पी एस का मतलब आप समझ सकते हैं ज़ीरो पॉइंट वन फाइव परसेंट या ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो परसेंट। अच्छा, ये अगर ज़ीरो पॉइंट ऐसे लिखा होता है तो इसको हम बहुत ही बेसिक बात है, फिर मैं आपको बता रहा हूँ, ये ज़ीरो पॉइंट ऐसे लिखा होता है तो इसको हम ज़ीरो पॉइंट वन फाइव पढ़ते हैं, ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन मतलब बोल सकते हैं, बट जनरली नहीं बोलते हैं। सो यहाँ पर फ्यूल प्राइसेस के कम होने की वजह से इन्फ्लेशन इतना कम हो सकता है। अब ये होता कैसे है, तो ये होता है इस तरीके से है कि आरबीआई कुछ बॉन्ड्स को इशू करता है। अच्छा, पहले अगर आपको ये समझना है कि फ्यूल प्राइसेस कम क्यों हो रहे हैं, तो वो लिक्विडिटी टेपरिंग की वजह से हो रहे हैं। लिक्विडिटी टेपरिंग मतलब, अच्छा टेपरिंग का मीनिंग एसेंशियली होता है नैरो होना, बट नैरो होना यहाँ पे सूट नहीं करेगा, यहाँ पे वो सूट करेगा नीचे जाना। तो लिक्विडिटी के नीचे जाने की वजह से, लोगों के पास पैसे की कमी होने की वजह से फ्यूल प्राइसेस के अंदर कट आया है। तो फ्यूल प्राइसेस के कट आने की वजह से क्या हुआ है कि यहाँ पर, अब मैं आपको बताता हूँ कि इन्फ्लेशन का कैसे कम होता है। तो आरबीआई कुछ ऐसे बॉन्ड्स इशू करता है जो आरबीआई क्या करता है उसके ऊपर फॉर एग्जांपल थ्री परसेंट जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है तो three percent rate of interest देगा, उसके ब्रैकेट में लिखा होगा इन्फ्लेशन एडजस्टेड या इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड, इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड लिखा होगा एसेंशियली। तो इन्फ्लेशन प्रोटेक्टेड, प्रोटेक्टेड बॉन्ड्स के अंदर क्या होता है कि आपको जो तीन परसेंट रेट है वो एड ऑन है इन्फ्लेशन के ऊपर। जैसे अगर तीन परसेंट इन्फ्लेशन चल रहा है तो आपको टोटल रिटर्न जो मिलेगा वो छः परसेंट मिलेगा, और अगर मान लेते हैं इन्फ्लेशन किसी साल के अंदर बढ़ जाता है तो आपको ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। तो यहाँ पर होता क्या है कि सिंस आरबीआई को अपने इन्फ्लेशन जितना भी वो बोलेगा, क्योंकि आरबीआई इन्फ्लेशन बताता है एक तरीके से, तो आरबीआई जितना भी इन्फ्लेशन बोलेगा उसको उतना ही रिटर्न भी देना पड़ेगा बॉन्ड्स के ऊपर। सो यहाँ पर इन्फ्लेशन इस वजह से नीचे आ जाता है कई बार, क्योंकि फ्यूल प्राइसेस कट हो गए तो रिटर्न वो कैसे देगा अभी वो, क्योंकि आरबीआई के पास टैक्सेस की फॉर्म में जो रेवेन्यू आता है वो कहीं ना कहीं पूरी चेन ही कम हो जाती है। economy के अंदर एक पॉइंट पे पैसा कम होता है किसी तरीके से, तो पूरी चेन में कम होता है पैसा। तो यहाँ पर यही हुआ है कि पूरे बॉन्ड्स में इन्फ्लेशन जो है आरबीआई कम जो है बताएगा और उसको रिटर्न्स कम देने पड़ेंगे किसी तरीके से बॉन्ड्स के ऊपर। सो इस तरीके से ये चलता है यहाँ पर। और ये चीज़ जो है अगर आपको गलत लग रही हो तो ये चीज़ मतलब काफ़ी अच्छी है पहली बात तो। दूसरी बात ये है कि ये भी इंश्योर करती है, सॉरी ये जंप कर रही है वीडियो, खैर ये, ये भी इंश्योर करती है कि आरबीआई ठीक से इन्फ्लेशन की कैलकुलेशन करे, ठीक से बताए इन्फ्लेशन को, ताकि हम जो है उसके ऊपर बिलीव कर सकें और आरबीआई खुद भी उसको रिटर्न्स देने उसके ऊपर, तो आरबीआई कम से कम बताने की कोशिश करेगा, मतलब एक्यूरेट से एक्यूरेट बताने की कोशिश करेगा। तो ये हमने देख लिया। यहाँ पे एक ऐड जो आपको दिख रहा होगा सफायर फूड्स का ऐड है। यहाँ पे मैं आपको एक पहले दो तीन चीज़ें दिखाता हूँ, K F C, Pizza Hut, Taco Bell, इसके ऊपर हैशटैग लगा हुआ है। ये क्या है बेसिकली एक ये Q S R maintenance chain है, जैसे आपने देखा होगा थोड़े टाइम पहले आ, जो वो था देवयानी इंटरनेशनल था शायद, उसका I P O आया था, वो अभी मेरे ख्याल से वो डोमिनोज को संभालते हैं इंडिया के अंदर। तो यहाँ पर ये के एफ सी और पिज़्ज़ा हट को इंडिया के अंदर पूरा ये वाले संभालते हैं सफायर फूड्स। अच्छा मैं इस आपको, अच्छा टैको बेल मैंने क्यों नहीं बोला, क्योंकि टैको बेल ये सिर्फ यहाँ पे लिखा है, हैशटैग जो लिखा है, सॉरी यहाँ पर ये थोड़ा हो गया, हैशटैग जो लिखा है यहाँ पर ये है कि यहाँ पर ये टाको बेल को सिर्फ श्रीलंका में संभालते हैं, इंडिया के अंदर नहीं संभालते हैं। तो ये दोनों जो है के एफ सी और पिज़्ज़ा हट, इनको जो है मेनली संभालते हैं इंडिया के अंदर, और इनका I P O आने वाला है, तो इसलिए मैंने आपको ये पूरी ठाम कहानी सुनाई थी। तो ये हम नीचे भी समझेंगे, नीचे भी आया था ई टी markets वाले सेक्शन के अंदर, तो ये उसके अंदर भी हम देखेंगे। खैर अब चलते हैं ई टी markets वाले सेक्शन के ऊपर। अच्छा पेटीएम का बीच में I P O का इन्फॉर्मेशन कुछ कुछ दिया हुआ है यहाँ पर, मैं आपको बहुत ही थोड़ी बेसिक बातें बता देता हूँ। तो आ, पहली बात तो ये है कि कितना प्राइस चल रहा है, तो प्राइस आपका 2080 से लेकर 2150 पर, आ, पर इक्विटी शेयर चल रहा है with a face value of one rupees, इससे ज़्यादा फ़र्क हमें नहीं पड़ता है। एंड जो लॉट है वो है सिक्स इक्विटी शेयर्स का, तो आपकी investment हो गई मतलब बारह हज़ार बारह हज़ार नौ सौ रुपये की आपकी investment हो जाती है अगर आप सिक्स को हाईएस्ट प्राइस से मल्टीप्लाई करते हैं तो, और अगर आप थोड़े कम पे करते हैं तो उससे कम ही होगा। बट दो दो बातें हैं, पहली बात यह है कि मैं तो खुद इस आईपीओ को लेकर बहुत बुलिश हूँ, आपके पैसे लगभग डबल हो सकते हैं इस आईपीओ में।
अगर आपको मिल जाता है तो। और दूसरी बात, अगर आपके इसके लिए मतलब मैं सो, सोच रहा हूँ सेपरेट वीडियो बना दूँ तो वो भी अगर करेंगे तो देखते हैं। बट टुडे आज ओपन होने वाला है I P O eight November को टेंथ नवंबर को क्लोज होगा। तो आपको पता ही चल जाएगा, क्योंकि हो सकता है पहले दिन ही पूरा सब्सक्राइब हो जाए और ओवर सब्सक्रिप्शन चले दो दिन तक। खैर, इसके अलावा जो है ये पूरा जो आईपीओ है मैं उसके ऊपर बहुत बुलिश हूँ, मैं आपको बताना चाह रहा था। और अगर आप अप्लाई करते हैं तो आप एक लॉट से ज़्यादा के लिए अप्लाई मत करना, क्योंकि आपकी एप्लीकेशन को विड्रॉ कर दिया जाएगा वहीं से ही, अगर आप एक लॉट से ज़्यादा के लिए अप्लाई करते हैं। तो अगर आप मतलब ये चाहते भी हैं अगर आप ज़्यादा investment करना तो आप दो तीन डीमैट अकाउंट से अलग अलग आपके लोग होंगे आपके आसपास, उनके अकाउंट से जो है investment कर लीजिए। एक एक लॉट के लिए आप अप्लाई कर देना, मतलब मेरी थोड़ी सी अगर आपको रिकमेंडेशन चाहिए। आगे चलते हैं, यहाँ पर वॉल स्ट्रीट रैली में give leg up to Indian stocks. बहुत ही बेसिक बात है, वॉल स्ट्रीट के ऊपर रैली चल रही है, बहुत ही अच्छे रिटर्न वहाँ पर S and P five hundred चलता है, डाउ जोन्स चलता है, और अगर आपको जानना हो तो नैस्डैक हंड्रेड चलता है। ये सब चलते हैं बेसिकली इंडेक्सेस, जिसको हम देख के बताते हैं कि कैसा चल रहा है। तो वहाँ पर अच्छे चल रहा है, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रिटर्न आपको मिलेंगे। मैंने डेटा याद किया था, बट इसके अंदर आपको देखेंगे आपको मिल जाएगा पूरा का पूरा, तो वो ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। तो इसकी वजह से क्या हुआ है कि यहाँ पर इन्होंने एक अच्छा डेटा दिया है, उसको हम पहले देखते हैं। F P I flows, F P I flows कितना रहा जनवरी मार्च से लेकर मतलब अभी तक टू अक्टूबर तक कितना रहा। जैसे आप देखेंगे कि जनवरी फरवरी मार्च में काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहा और अप्रोक्सीमेटली एटीन थाउजेंड करोड़ के आसपास रहा एवरेज। उसके बाद जो है अप्रैल के अंदर नेगेटिव चला गया, फिर फाइव थाउजेंड करोड़, फिर सिक्सटीन थाउजेंड करोड़, फिर नेगेटिव, फिर seventy seven thousand crore, six thousand crore, फिर नेगेटिव वापस से बहुत ज़्यादा नेगेटिव चला गया यहाँ पर और लास्ट मंथ के अंदर। सो ये सब जो चीज़ें हैं, अब पॉजिटिव जाने की बात कर रहे हैं बेसिकली पूरी न्यूज़ के अंदर ये कहना चाह रहे हैं कि वहाँ पर तो अच्छा रैली चल ही रहा है, वहाँ पे अच्छी रैली के चल रहा है। इसका मीनिंग ये है कि काफ़ी सारे लोग जो है अपने प्रॉफिट्स को बुक कर रहे हैं और उसको इंडियन स्टॉक्स के अंदर भी investment करने की कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि एफ पी इनफ्लोज इस बार अच्छे हो सकते हैं। तो Nifty gain zero point nine percent. अच्छा होगा क्या कि जैसे आपको बाहर की किसी कंट्री में investment करनी है तो आप सबसे पहले क्या देखोगे कि वहाँ के इंडेक्स कैसे परफॉर्म कर रहे हैं। तो अगर यहाँ पे investment आने वाली है तो यहाँ पर दो चीज़ें देखी जाएंगी, क्योंकि इंडिया का मार्केट यूएस के मार्केट से थोड़ा अलग है। तो पहली चीज़ तो सेम रहेगी कि इंडेक्स देखेंगे कि यहाँ का निफ्टी कैसा चल रहा है, सेंसेक्स कैसा चल रहा है। और मैं अगर आपको बताऊँ तो निफ्टी सेंसेक्स बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है आज की डेट में। अगर हम बात करेंगे जैसे आपको मतलब निफ्टी सेंसेक्स पता होगा, और उसके अलावा आपको जैसे हो सकता है कि कुछ यूएस के जैसे डाउ जोन्स पता हो, बट उसके अलावा जैसे मान लेते हैं चाइना का कोई इंडेक्स, you UK का कोई इंडेक्स, सिंगापुर का कोई इंडेक्स, तो ये सब किसी को नहीं पता होते हैं, पर निफ्टी सेंसेक्स वहाँ पर भी मोस्टली लोगों को पता होता है। तो निफ्टी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर चल रहा है, जिसको गेन करेगा तो ही investment यहाँ पर होगी। दूसरी बात जो इमर्जिंग इकोनॉमीज़ के लिए होती है वो होता है आईपीओ। आईपीओ कितने ज़्यादा से ज़्यादा आ रहे हैं, जैसे हमने यूएस के अंदर देखा था अभी थोड़े टाइम पहले शायद डुओलिंगो का आईपीओ आया था, और एक और का आईपीओ था, एक और वो रॉबिनहुड का, रॉबिनहुड का भी आईपीओ आया था, डुओलिंगो का भी आईपीओ आया था।
यूएस मार्केट के अंदर। बट मैं क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि यूएस मार्केट के लिए ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता उनको, आईपीओ से investing उसके लिए अंदर ज़्यादा नहीं आती है। आईपीओ से ज़्यादा इमर्जिंग इकोनॉमीज़ के अंदर, जैसे इंडिया है, इंडिया के अंदर investment ज़्यादा आएगी अगर यहाँ पे बड़े बड़े आईपीओज आएंगे। और अभी के टाइम पे तो सबसे मतलब इंडिया लार्जेस्ट आईपीओ चल रहा है पेटीएम का, जो हमने ऊपर बात की थी। अच्छा, पेटीएम मैंने ये फैक्ट ऊपर नहीं बताया, पेटीएम का आईपीओ इंडिया का अब तक लार्जेस्ट आईपीओ चल रहा है। पहले फोर्टीन थाउजेंड करोड़ की बात कर रहे थे तो वो सेकंड आईपीओ सेकंड हाईएस्ट रहता, अभी एटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड करोड़ की बात करें जो कि फर्स्ट नंबर पर आता है, मतलब टर्म्स ऑफ जितने बड़ा इशू निकाल रहे हैं वो लोग। और साथ ही साथ अगर मैं आपको बताऊं तो एक और मैंने जो सफ़ायर फूड्स का बताया था तो वो भी जो है लिस्टिंग होने वाली है। और एक और एक एनालिटिक्स वाली कंपनी है जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, लेटेंट व्यू एनालिटिक्स, ये भी 600 करोड़ का छोटा सा आईपीओ अपना, मतलब 600 करोड़ वैसे छोटा नहीं होता है, बट आईपीओ के जैसे अठारह हज़ार करोड़ से अगर आप कंपेयर करेंगे तो बहुत छोटा हो जाएगा। सो यहाँ पर ये इनका भी आईपीओ आने वाला है at twenty one point eight times Nifty twelve month, मतलब ये क्या है, निफ्टी का प्रीमियम भी अच्छा चल रहा है, थर्टी नाइन परसेंट प्रीमियम पे निफ्टी का ट्वेल्व मंथ फॉरवर्ड पीई चल रहा है। तो ये क्या होता है हम कभी बाद में बात करेंगे, वीडियो वैसे थोड़ी सी बड़ी बन गई है, आ, मतलब जितनी न्यूज़ हमने कवर किया है। खैर अभी जो है और पिछले आईपीओ भी अच्छा परफॉर्म करें। मैं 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 आपको घुमा फिरा के दो बात कहना चाहता हूँ। इंडिया की economy के अंदर तभी मेजर investment आएगा stockmarket के अंदर एसेंशियली, जब पहली बात इंडेक्स अच्छा परफॉर्म करेंगे तो, क्योंकि वो तो बेसिक ही बात है। दूसरी बात आई पी ओज अच्छे अच्छे बड़े बड़े आई पी ओज आ रहे होंगे और उनकी परफॉर्मेंस भी अच्छी रहेगी तब। तो दो बातें होती हैं और दोनों बातें यहाँ पे हमें दिख रही है। इसकी वजह से वॉल स्ट्रीट रैली में give leg up to Indian stocks, यहाँ पर ये बोला गया है इन एक तरह से कंक्लूजन। तो सेकंड जो न्यूज़ है वो थोड़ी सी ऐसे मॉरल आस्पेक्ट वाली न्यूज़ है। उदय कोटक, मतलब ये कोटक महिंद्रा बैंक जो है उसके सीईओ है और बहुत ही रिनोन्ड पर्सन है, बहुत ही मतलब ऐसे इनकी रिस्पेक्ट की जाती है एक तरीके से मार्केट के अंदर। Calls for an end to easy monetary policy. अब बेसिकली क्या कहना चाह रहे हैं कि मतलब जो मॉनेटरी पॉलिसी चल रही है वो एक तरह से गवर्नमेंट के रेवेन्यू का सोर्स डिसाइड करती है कि टैक्सेस की फॉर्म में कितना रेवेन्यू आएगा गवर्नमेंट को। तो यहाँ पर ये कहना चाहते हैं कि अभी ईजी जो पॉलिसी चल रही है, जो आप जितना ईज दे रहे हैं, टैक्सेस कम लगा रहे हैं एटसेट्रा एटसेट्रा, तो उसको आपको थोड़ा कम कर लेना चाहिए। एंड आपको जो है मतलब मतलब वो ये कि इसकी कॉस्ट होती है कि आप अगर कम पैसे कमा रहे हैं एक तरीके से economy से, तो आप जो है क्लाइमेट चेंज के ऊपर या सस्टेनेबल ग्रोथ, ये सब जो चीज़ें होती है, ई एस जी जो एक्टिविटीज़ होती है उसके ऊपर कम एक्सपेंडिचर कर पाएंगे। तो आप घुमा फिरा के फ्यूचर जनरेशन से एक तरह से पेमेंट ले रहे हैं इसके लिए। तो ये इन्होंने लाइन बोली है। तो पूरी न्यूज़ ऐसी चल, ऐसी टोन के अंदर चल रही है, क्लाइमेट चेंज वगैरह वगैरह। तो पूरी न्यूज़ इसी टोन के अंदर चल रही है, आप चाहे तो पूरा पढ़ सकते हैं। मैं पहले सोच रहा था पूरा आपको एक एक लाइन बता दूंगा, मतलब कुछ लाइन्स इसके अंदर बता दूंगा, बट अभी हम कवर नहीं करते हैं क्योंकि वीडियो थोड़ी बड़ी हो गई है और इसके अंदर यही वाली चीज़ है, तो आप चाहें तो आप भी स्किप कर सकते हैं इसको।
नेक्स्ट चले तो Nifty likely to trade in seventy five seventeen five hundred to eighteen one hundred buy on dips. बहुत ही बेसिक न्यूज़ है। निफ्टी के टेक्निकल एनालिसिस जो उन्होंने किया है, जिसे आपको आपको दिख रहा होगा, धर्मेंद्र शाह ये हेड ऑफ टेक्निकल अपार्ट डिपार्टमेंट है आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ के अंदर। यहाँ पे अभिषेक सॉरी अभिलाष पगारिया, ये बहुत बार बहुत बार ऐसे टेक्निकल एनालिसिस वाला जो सेक्शन आता है उसके अंदर आते भी रहते हैं। नवनीत डागा है, ये सब है, और एक और नहीं है, ये तीन लोगों से इन्होंने बात की है। तो यहाँ पर जो एवरेज निकला है वो ये है कि सिक्स सेवनटीन फाइव हंड्रेड से लेकर एटीन थाउजेंड हंड्रेड रुपीज़ तक जो है Nifty in near term. Near term का मतलब होता है कि एक हफ्ते दो हफ्ते मैक्स टू मैक्स, तो दो हफ्ते तक जो है आ, ये इसी मतलब रेंज के अंदर ट्रेड करेगा। तो हमने यहाँ पर ये देख लिया जो टेक्निकल एनालिसिस ने बताया। अच्छा, यहाँ पे इन्होंने ऐसा नहीं बताया कि कैसे आया है इनका जो मतलब ये जो लेवल्स हैं, तो आप चाहें तो इसको पढ़ भी सकते हैं, बट इसके अंदर ऐसा सच ये नहीं लिखा है कि कैसे इन्होंने ये निकाला है। अगर आप इसके लिए पढ़ रहे हैं तो ये चीज़ नहीं मिलेगी। Analyst divided on Paytm for motor public offering. अच्छा, हुआ कि जैसे मैं बुलिश हूँ आईपीओ को लेकर, मतलब जो पेटीएम का आईपीओ है, बट बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं, आपको यूट्यूब के ऊपर अगर आप सर्च करते हैं पेटीएम आईपीओ रिव्यू, तो आपको बहुत सारे आईपीओ ऐसे मिल जाएंगे कि अवॉइड दिस आईपीओ। एक शायद होस्ट थे जी business वाले सेक्शन के, मतलब जी business चैनल के, उन नीतन संगवानी उनका कुछ समथिंग नाम है, तो आ, मेरे को नाम उनका याद नहीं, सिंघवानी शायद उनका नाम है। तो वो भी मतलब बेसिकली बियरिश है इस आईपीओ को लेकर, वो इसको अवॉइड करने की बात करते हैं। और उन्होंने कल न्यूज़ के ऊपर भी और वीडियो मतलब जो यूट्यूब के ऊपर भी दोनों जगह यही बोला कि आपको इस आईपीओ को अवॉइड करना चाहिए। तो यही है कि एनालिस्ट डिवाइडेड हैं, जैसे काफ़ी सारे लोग आपको ये भी मिल जाएंगे कि पैसा डबल हो जाएगा इक्कीस दिन में पैसा डबल, ये सब जो चीज़ें हैं ये भी आपको मिल जाएंगी पेटीएम आईपीओ से लेकर, और आ, मतलब इसको अवॉइड करना चाहिए ये भी मिल जाएगा आपको। तो एनालिस्ट डिवाइडेड है, मतलब कि दो ओपिनियन मिक्स्ड ओपिनियन चल रहे हैं पेटीएम के आईपीओ को लेकर। सो ये बहुत बहुत बेसिक है। यहाँ पर IPO only for listing gains, तो मैं भी यही आपको कहना चाहता हूँ कि आईपीओ जो है सिर्फ लिस्टिंग गेंस के लिए, अभी जो आईपीओ चल रहे हैं उनकी वैल्यूएशंस बहुत ही ज़्यादा चल रही हैं, फालतू की वैल्यूएशन आप बोल सकते हैं, वैल्यूएशन जस्टिफाइड नहीं है। बट क्योंकि वैल्यूएशन के अंदर आप क्या करते हैं, आप एक कंपोनेंट लेते हैं ग्रोथ रेट, जो ऐसी एडू मतलब जो टेक कंपनीज है या जो आप कह सकते हैं कि इंटरनेट बेस्ड कंपनीज है, जैसे इंटरनेट बेस्ड पेमेंट बैंक है पेटीएम एसेंशियली, और सबसे बड़ा पेमेंट सेक्टर के अंदर है, तो बहुत सारी और भी कंपनीज हैं, बट आप इन सभी कंपनीज का ग्रोथ रेट अगर आप देखेंगे तो बहुत ही फ्लक्चुएशन है। और आपको अगर कोई अज्यूम करना हो वैल्यूएशन निकालने के लिए तो कोई एक स्टैंडर्ड रेट नहीं है कि आप दस परसेंट लेंगे, बारह परसेंट लेंगे और मान लेते हैं कि सिर्फ दो ही परसेंट की ग्रोथ हुई या मान लेते हैं फिफ्टी परसेंट की ग्रोथ हो गई, तो आप कैसे वैल्यूएशन को निकाल लेंगे। तो ये कोई अच्छा इसमें तरीका बनता नहीं है एट ऑल। तो ये हो गया बेसिकली यहाँ पर इसकी वजह से वैल्यूएशंस की वजह से और जो अर्निंग्स है वो हो सकता है बढ़ जाए, कम हो जाए, कुछ भी हो सकता है। सो ये दोनों रीजंस की वजह से आईपीओ ओनली लिस्टिंग गेंस के वजह से टेक कंपनीज का आपको मतलब वो करना चाहिए, रिलाई करना चाहिए।
अभी जब जोमेटो का आईपीओ आया था तो राकेश झुनझुनवाला ने भी ये बोला था कि ऐसे जो आई पी है वो मुझे तो समझ में नहीं आते हैं। तो मतलब वही सब बातें हैं कि ये सब तो रहेगा ही। After the rally what could still go wrong for stocks, ये एक अलग न्यूज़ पे हम आ गए, एक जंप कर गए बीच में। तो ये क्या है कि यहाँ पर after the rally what could still go wrong for stocks, मतलब यहाँ पे कुछ इन्होंने जो मैंने यहाँ पे one two three four mark किया है, ये चार चीज़ें इन्होंने इसके अंदर बताई हैं कि आफ्टर द रैली, जब रैली ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि कभी ना कभी तो होगी इंडियन मार्केट के अंदर जो रैली चल रही है, तो ये कभी ना कभी जब ख़त्म होगी तो वहाँ पर क्या रॉन्ग जा सकता है, क्या बुरी बात हो सकती है इंडियन स्टॉक्स के अंदर, तो वो बताना चाह रहे हैं यहाँ पर। अच्छा, ये जो पर्पल से मैंने हाईलाइट किया इसको नहीं पढ़ते अभी, हम हम यहाँ पे आते हैं। तो फ्रॉम स्लोअर अर्निंग्स, तो जितनी लोगों को एक्सपेक्टेशन है अ, उससे अगर कम अर्निंग्स रहती है, साथ ही साथ अगर कम अर्निंग करेंगी कंपनी तो कम टैक्सेस जाएंगे, कम इकोनॉमिक ग्रोथ होगा, तो यहाँ पे कम इकोनॉमिक ग्रोथ हो गया। थर्ड जो लिखा है सर्जिंग इन्फ्लेशन, हमने जो ऊपर भी देखा था एफएमसीजी के अंदर तो बहुत ही ज़्यादा वो बता रहे थे, मतलब स्पेसिफिकली अगर हम बात करें, that could prompt central banks to tighten policies too quickly, यानी कि पॉलिसीज़ भी टाइटन हो जाएंगी। तो ये सब जो है मिला जुला के stock investors face plenty of risk, तो ये सब रिस्क एक तरह से पोज करते हैं, मतलब दर्शाते हैं कि रिस्क हो सकता है आपके आ, मतलब इसके अंदर इंडियन मार्केट के अंदर आफ्टर द रैली, यानी कि एक अच्छी रैली के बाद डिप्रेशन जैसा कुछ, मतलब डिप्रेशन तो नहीं बोलना चाहिए, थोड़ा सा जैसे मतलब नीचे जा सकता है मार्केट, रिसेशन जैसा कुछ आ सकता है। रिसेशन क्या होता है अगर आपको नहीं पता तो recession is just a slight form of depression. Recession हो सकता है कि किसी एक सेक्टर के अंदर आ जाए, इस तरीके से हो, बट डिप्रेशन ओवरऑल economy के अंदर आता है। सो ये जो है मैंने पूरा देख लिया। अगर आपको इसके अंदर किसी भी न्यूज़ के अंदर कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। दूसरी बात, अगर आपको ये PDF चाहिए तो आप TELEGRAM GROUP को ज्वाइन कर लेना, आपको नीचे एक जो है वीडियो का मतलब एक TELEGRAM GROUP का लिंक मिल जाएगा जिससे आप ज्वाइन कर सकते हैं उस ग्रुप को। So that's it and thanks for watching.